हेलो दोस्तो मैं हूं इंडियन स्पोर्ट्स गेमर और स्वागत आपका फीफा 20 के वोल्टा स्टोरी मोड पार्ट 7 में हम लोग है टोक्यो में फिलाल और टोक्यो का टैंगो लीग जीत लिया है और पिछले एपिसोड में हम लोग ने स्किल ट्रेनिंग कम्प्लिट किये और जो लेजन्ड है टोका रो उसके टीम को हराया और थोड़ा सीड के पास्टोरी में भी थोड़ा देखा क्या है सीड की पास्टोरी तो आगे बढ़ते देखते क्या होता है यहां पर स्टोरी को कंटिन्यू करते है अगर आपको पसंदार होगा तो लाइक करिए शेर करिए क्यानल को सब्सक्राइब करिए और शेजीनों यह पर वापस आगा है युएस में असे लग रहा है वो शूट कर रहा है नेदर लाइंस वाव और एक लेजन्ड है चलो जेजीनों का सर्जिरो सर्जरी शर्जरी विए यह उसक्सेश लुए यह यह जो विए जक्ति एमस्टरदेम था जांक वो अब आपको नहीं जब रहा है वह जो अपके श्रॉट एम्सटरदाम अजोटे में यह जोड़िए यह तोम रोग ने टोक्यों कम्प्लिट किया रभी हम टोक्यों से जाएंगे अधिर यह ए अब देख सकते हो यहाँ पर ऑप्शंस अधी ऐए यौरोप में पास ही रही होना है जहाँ आप 5 on 5 रोम में 5 on 5 पारीज में 30 on 3 Berlin में 5-on-5 London में 4-on-4 पहले होंगे Amsterdam में जहां पे यह क्या है The Boiler is known to be a gritty underground game with players coming from all over the world to taste their mettle try to win streak and play a single match तो Rocky हेहा काई जा यहां पे होगा I don't know उसका क्यू दिया है Rocky हेहा काई जा का but I think I think that was in the start of the world of the legends case in the world of the legends case in the world of the legends case in the world of the legends case let's travel and see how it is Amsterdam this is the plane's side view and we are coming in the Netherlands wow oh oh here is the ground exactly nothing here exactly what's this guy's problem what's this guy's problem this guy's problem this guy's problem we haven't recruited him where do you want me to go huh oh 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 we have to recruit someone we have to recruit someone and he is coming back to J10 X-Crew विक्ती आओ इस पेले प्लेवारी है गोगी पर यह पर इस पहले प्लेवारी प्लेवारी से दिख रहा है वई हैं वाई है वाई है वाई है विक्ती कुछ कर दो कि मिने बॉइल नहीं? यह यह जिए यह जए बॉइल इंदि यह इसले दो अभी दो कि आख विए जीह लिए जो कर दो किस बिएलो रफ दो दो तो रहे लोगरे विए एग है यह जो? क्या ब 노래ा कहा बोट फीजिकल एक्षिकल ऑगा दार जादर थाखल उन जहाद रहे हैं इत्स तफ मतलब क्या थफ-2 त्व मतलब चुर या अची आज इजाद टाकलोंग है वह आज बह रहे हैं और जब फिफा ट्वेंटी का देमो था था तब देमो में ये वेन्यू था एंसरद आम का ये विनिशियस जुनियर की तीम थी ती और एड़ एड़न गिल्स फांडर्स फूटबल और दीर्क गेंपर और था तीम भी तरी आप है तो विने चेसे आगो से एंक ने केंश तृट इन्टेश्टिंग तो विन्हा तो स्टी इंकर्श्टिंग जड़ी जैतना अथ टीम इट अव्ट टा आमस्टी आ यह रविलंग्ल्टन आप्ल विल्क्ता इंट्विल्स एंट भ Godfather just got you in the guest list 5 straight wins is the record good luck so what continues we have to win in 5 I haven't explained it here what exactly wow beautiful graffiti total 6 rounds and 4 on 4 1st to 5 medium pitch let's advance and this is the 14th player we didn't recruit automatically who knows but after this match we will recruit one match and then we will recruit so win 2 Volta League matches Volta 2 tournament matches in the parking lot so the first match here the boiler in the popular venue Palo club versus J 10 one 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 two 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 one one two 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 one two one two one two two one two one two one two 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 three two two तो ओपनिंग कर दिया मेडन लेजंड ने यहाँ पर पहला गोल मार के देखो कोई नहीं था और इजी गोल पहत फ़नी लग रहा है यह लोग ऐसे पिंक कपड़े पहन के सब लोग और सिर्क अग्रेसिव चालेंज यहाँ पर थूपास और गोल नहीं हो पाया और सिर्क से बॉल स्टील कर लिया है और पर बहुत ही इंपॉर्टन ब्रेक याँ आपर मेडन लेजंड में फिर से पास चुका सिर्का पर यह इंपॉर्टन टैकल फिर से और यह पहला गोल जी टिम का बहुत ही खटिया पर्फरमंस था यह प्ले में बैलर क्लब का राइटिंग वो लोग डिजर्व करते है गोल आप चांस अच्छी थू पास बहुत ही बैतर इन क्या था और फिंग फाइंड कर पाए नेट को अच्छा पास यहाँ पर मेडन लेजंड का नहीं बीट कर पाए खोल कीपर को अच्छा इसेप्शन और ये एक अच्छा फिनिशिंग यहाँ पर मेडन लेजंड का और एक खोल और बहुत ही बैतर इन ब्लॉक इजी फिनिश यहाँ पर थ्री नील अच्छा आपको ऐसा लग रहाँ कि डिफिकल्टी बहुत इजी इसको इंक्रिट करना चाहिए तो नीचे कॉमें में लिखिए आइ तिंक मैंजे चांबुष के इजी रखा है क्योंकि मुझे चाहिए कि हम स्टोरी को आगे बढ़ाएं ऐसा नीच क्योंकि एक बार अगर मैच हार गए तो वापस प्रवे से चालू करना पड़ता है चो कि बहुत टाइम कंजुमें और फिलाल यह एक्सिस में तिर्फ दस घंटे मिलते हैं ट्रायल पिरेड तो दस घंटे में ज तो अब ही तक तो कुछ ज्यादा फिजिक्यालिटी नहीं लगे मुझे इतना हाइप किया ता कि डेंजरस है बॉइलर और डेंजरस है अमस्रेडाम का स्रीट फुटबाल पर अभी तक तो ओके लगा है तो कुछ चेंज ने लगा है अल्मोस्स सिमिलर लगा मुझे टोक्यो के फुटबाल जैसा और नाइन पॉइंट नाइन रेटिंग मिले है यहाँ पे ओवरल सेवेंटी टू और एक और पास रूपा से गोल मारा तो हो सकता है और क्या है अडिदास का यह मिलेगा जब दो वाली में गोल मारेंगे इंट्रेस्टिंग और एक रिक्रूट प्लेयर तो अभी कर रहे है और वोल्टा लीग और टूर्णामेंट पार्किंग लॉट में जितना होगा ओके और यहाँ पे प्लेयर को रिक्रूट करते है चलो यह सबसे बेटर लग रहा है यह सब में से जैम्स तो इसको रिक्रूट करेंगे सीड थी पर सीड अपने वास अल्रेडी इसलिए में जी गोलकिपर को नहीं आपने दो मीड प्लेयर कोई भी रैंडम है पिंटो और और कोई तो नहीं आई है तो इसलिए इसको रिक्रूट करने की कोशिश की अभी जेखते हैं कि मैंने अल्रेड एक बार किया था पर हुआ नहीं था अब जेटें नहीं सामने रोणना रोणवा हुआ है इंट्रेस्टिंग नहीं टीम और यहां पर स्क्वार्ड मैनेजमेंट में जाते हैं और चेंज करते हैं यहां पर आदेख सकते हो यहां पर इसको तमूरा खोल लिया था टोक्यो में वह बेमेड फिल्डर है उ इसको ले उसको चुली 65 रेटी है उसका और यह जो है वह 74 तो उसको जरूर लेंगे यहां पर पिंटो को जाना पड़ेगा क्योंकि टेलर बेलमॉंट 67 है पिंटो सैडली 66 थी पिंटो ने बहुत अभी तक अच्छा परफॉर्म किया था यहां पर अभी हम हाइस टेट नही है अपने उपर भी कोई तो आया है वो है 74 रेटेड और अगर चांस मिला तो यह बार हम वाली पे गोल करने का कोशिश करेंगे शुरू करते छे राउंडे उसमें से यह सेकेंड मैच पर अभी प्लेयर सामने और रोन्वाव में वी सिड है उनका लोगो अच्छा लगा मुझे और वाली पे स्कोर करने का कोशिश नहीं हो पाया और शिट का पास इस नहीं हो पाया और शिट का पास इंटरसेप्ट किया और यह अच्छा गोल पहला पोजिशन छोड़ किया वह गलती किया तो आपने देखा होगा स्टोरी के स्टाटि में बोला एडवैंगिल ने की बहुत ही बहतर इंगोल एडवैंगिल ने बोला था कि अभी तक फाइव रेकॉर्ड है फाइव अंडिफ पीटेड स्ट्रीक का तो उसको बीट करना गा तो हमें स्टिक्स करना पड़ेगा एक हो गया उसमें से अच्छा ब्लॉक करने कोशिश और ये पास और ये खोल और वॉली पे गोल किया और ये किया तो अडिदास के शॉर्ट्स अनलोख होंगे वाव और टू ओल हो गया यहाँ पे लूज डिफेंडिंग लूज गेम ओवर ओल स्टिड भी पाचु में हट गई गोल करने दिया और क्या इजी गोल था ये बहुत ही इजी गोल था अल्मोस्स अब लोग एक जगा पे खड़े रह गये और गोल माने दिया मेडल लेजंड को अब टीनो के दीनों को अभी तक मेडल लेजंड में मारे और अचा ब्लॉक बहुत ही इंपरेंट ब्लॉक और ये गोल्चा था गोल में जएंड का क्या ये वा ल्हां और हैंट था था उता नहीं च्रीट फुड़ों में हैंड अरावड इया नहीं और बहुत ही बढ़िया थुरू पास मेडर लेजन का और ये गोल मारा उनका नाम विचापी तक याद नहीं है अब भी मालूम पड़ेगा उनका नाम और उनका नाम है नहीं आएगा मैच जीत लिया यह पे दूसरा मैच भी आ गया और 9.9 रेटिंग चार गोल और एक असिस्ट और देखो हंटर मिल गया हमें और अडिदास के शॉट्स भी आ गए क्या बात है और अब भी लोग शॉट्स मालेंगे तो यूनिस की डेनिम मिलेगी वोल्टा लीग मैच इस और वोल्टा टूर तो बहार जाके खेलना पड़ेगा वो स्टोरी में इंक्लूडेट नहीं है तो बात में देखेंगे पर फिलाल एडवांस करते है दो मैचेस हो गए और तीसरा मैच भी आपे खेलेंगे आउट आफ सिक्स यह पर लोडिंग तो कट्सी नहीं है यह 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 क्या कर रहा है नए शूस टो कि किया कर रहें तो च्टी काम का रहा है व्यूस थाल मुवरे दो मुझे दल्पा सेयूस कर थाप लोडिंभै उफ्राई exports Kip Erस , एक फिनके अचाव कहा रहा है नहीं अरे टोरले है you had to have any big shoes did you ? really you think that ? yes really you designed your own shoes ? i did not even know that was a thing ? those are tight ! they are just prototypes yeah ? secret orange color of the shoes interesting yeah we are in Netherlands तेडिको है वि फिर मया ग्राव कि ए र मैट टुन हमे अगद याद और राउंड ट्री में फिर से आएंगे जे टेन यहां पर राउंड ट्री भी खेलेंगे आप स्ट्री टाइम में है हम पॉइलर में और यहां पर देखो नहीं हो आडिदास का चैकेट आया है वाकिंग इट इन विठ्या होता है तो हम चल के अगर गोल मारेंगे चार बार तो आडिदास का बहुत ही कूल चैकेट पिलेगा कोशिश करेंगे वो जीतने का और जे टेन फिर से आ गई है और यहां पर पालर क्लब उनका तीसरा मैच जीतने ही कोशिश और यह मैं चल के गोल मारेंगे गोशिश की पर अच्छा डिफेंड के आई थी इतना जल्द बाजी नहीं करने चाहिए मुझे और यह वीक पास बहुत ही वीक पास और यह पहला गोल मार लिया है चेट इन ने बहुत ही बखवाज गेम था यहापे और एच डबलियो ने गोल मारा है और मेरे लिजन फिनिश नहीं कर पाए और यह डारेक पास और क्या गंदा पास था पर अच्छा ब्लॉक पर क्या पासिकल किक मारा है यहाँ पर और जीरो टू से लीड कर रहा है भी एच डबलियो के दो गोल और अच्छा ब्लॉक यहाँ पर रीड किया बराबर बहुत ही बड़िया पास और मेरे में गोल मारा है इंपोर्टन गोल ट्रेल कर रहे है टू वन से ज्यादा कुछ फैंसी टाई नहीं किया सिधा गोल मारा और अच्छा पास अच्छा ब्लॉक और यह थीन गोल हो चुके है जे टेन के और सिफ दो गोल और वो भारा देंगे वालकलब को और मोस्ट हाफ वे डाउन दपीच से मारा और कोशिश करें ओपनिंग की यह ओपनिंग मिला और थोड़ी से के लिए चूग गया है और यह फिर से एक बार सीड ये टाइम और सीड ने सीड से बॉल ले लिया पर फाउल हो गया अच्छा पास उपन है वहाँ पर और ब्लॉक भी अच्छा किया पास मेडल लेजन को और ये अच्छा काउंटर अटक यहाँ पर थ्री टू कमबैक चालू यहाँ पर बैलर क्लब का और अच्छा इंटरसेप्शन को और क्या मिस किया यहाँ पर बहुत ही एजी चांस था एकच्छी हो और सिट कोशिश करें डारेत मेडल लेजन के पास पॉल और ये रड़न क्यूंट लिया पता नहीं और मेडल अच्छा पास दिया पर बहूत ही पढ़िया ब्लॉक और ये वाक इन करके पहला गोल और बैलर क्लब ने अल्मूस्ट घटिया पर दर्शन किया था पर तो भी लखीली गोल हो गया है चेंश ने गोल किया है उसका पहला गोल बैलर क्लब के लिए और ये गोल 4-3 हो गया है और क्या कमबैक किया है यह आपे 0-2 डाउन थे 1-3 स्कोर था और उधर से 4-3 हो गया है एक गोल की कमी हापे टाक टू बैक 3 विंस करने को और ये बच गये और जेम्स बहुत आ के आ रहे समझ में ने आ रहा क्यों और क्या ब्लॉक किया है यहापे पर ये गोल हो जाएगा और देखो कोई डिफेंडर ही नहीं है जेम्स इतना आगे की जा रहे समझ में ने आ रहा है अर सिर ने मेडल लेजन को दिया और क्या गोल मारा इजर पास करने गा था पर मेडल लेजन है ते को बहुत ही बड़िया गोल था ये देखो वाव क्या गोल मारा और अल्मोश क्लोस आ गए थे हारने को यहापे फोर अल हुआ था पर फाइफ फोर से जीत लिया है और छे में से तीन मैच जीत लिया और तीन मैच जीतने होंगे टूर्नामेंट या फिर चैलेंज कंप्लिट करने को यहापे नाइन पॉइंट सिक्स रेटिंग और अभी तक एक अच्छली वाकिन गोल मारा था पर काउंट नहीं किया ठीक है कोई बात ने अच्छा हाँ अपने प्लेयर से करना था अजिन जो आवतार होगा तो मेडल लेजंड से करना होगा कोई दूसरे को लेकिन नहीं कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो तीन मैचेस कंप्लेट हुआ है तीन बाकी है अगर यह वीडियो अच्छा लगाओगा तो लाइक करिए शेर करें चैनल को सबस्क्राइब करिए अगला वीडियो में आप मैं आपके लिए टूर्णामेंट आगे कंटिनू करूंगा और होपफुली अगले वीडियो में हम टूर्णामेंट कंप्लीट करेंगे तब तक के लिए मैं हूँ इंडियन स्पोर्ट की हमार शुक्रिया यह वीडियो आखरी तक देखने करें